Muzaffarpur में लोकसभा चुनाव को लेकर प्रशासन सतर्क दिखाई दे रहा है, जहां 6 मई को होने वाले आम चुनाव को निष्पक्ष और शांतिपूर्ण चुनाव को लेकर जिला प्रशासन ने पूरी तैयारियां कर ली हैं। वहीं जिला निर्वाचन अधिकारी और SSP ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर व्यवस्थाओं की जानकारी दी। इस दौरान जिला निर्वाचन अधिकारी ने कहा कि निर्वाचन क्षेत्र के मतदाताओं के लिए सभी बूथों पर आवश्यक और बुनियादी सुविधाओं को लेकर पूरी तैयारी कर दी गई है और सभी जगहों पर सेक्टर मजिस्ट्रेट और पीठासीन अधिकारी के साथ विशेष मतदान समस्या निदान केंद्र की व्यवस्था रहेगी। वहीं बूथों पर महिलाओं के साथ दिव्यांग मतदाताओं को विशेष रियायत मिलेगी। इसके अलावा बुजुर्गों और बीमारी से ग्रस्त मतदाता को बूथों तक पहुंचाने और ले जाने के लिए भी विशेष व्यवस्था की गई है।
सभी मतदान केंद्रों पर मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराने का प्रयास है कि सभी मतदान केंद्रों में शौचालय, पेयजल, छायादार जगह इत्यादि की व्यवस्था की जाए एवं मतदान पर्चियों को, मतदाता पर्चियों का भी वितरण सुनिश्चित किया गया है। जितने मतदाता पर्ची अब आज की तिथि तक वितरित नहीं किए जा सके हैं, उन सबों को अब आरओ को वापस कर दिया जाएगा एवं किसी प्रकार से उनका वितरण अब अलाउड नहीं होगा।
वहीं SSP मनोज कुमार ने कहा कि जिला के अन्य संवेदनशील बूथों पर अर्धसैनिक बलों की विशेष टुकड़ी रहेगी और मतदान में बाधा उत्पन्न करने वाले और विशेष रूप में किसी भी पार्टी या उम्मीदवार के द्वारा मतदान करने पहुंचे तो मतदाता को दिग्भ्रमित करने वाले पर सख्ती से निपटा जाएगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए Muzaffarpur से संतोष तिवारी की रिपोर्ट।